जी अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Pakistan stocknetis। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अ, चलते हैं जी वीडियो की तरफ। आज मामलात जो है वो काफ़ी गंभीर हैं, तो इंशाल्लाह उसके ऊपर बात करने की कोशिश करते हैं कि क्या सूरत हाल है। देखिए आज मार्केट ने तकरीबन साढ़े सात सौ पॉइंट जो है वो निकाले हैं और एक वक्त में जो है वो तो ये महसूस हो रहा था कि शायद मामलात जो है वो कुछ इससे आगे तक जा सकते हैं, लेकिन खैर साढ़े सात सौ पे आके बात रुकी है। आ, लेकिन जो हालात चल रहे हैं ना, तो I don't think so कि ये बात जो है ये साढ़े सात सौ तक रुकेगी, शायद ये फोर्टी थ्री तक वापस जाएगी मार्केट। देखिए कल भी हमने इस चीज़ के ऊपर गुफ्तगू की थी कि मार्केट को यहाँ से रिवर्सल लेना चाहिए, क्योंकि अगर मार्केट यहाँ से रिवर्सल नहीं लेती तो ऐसी सूरत में फिर मार्केट को वही बॉटम टच करना पड़ेगा जहां से मार्केट ने तीन हज़ार पॉइंट निकाले थे और वहां से उसने करेक्शन दिखाई थी अपनी। देखिए मार्केट जो है ये आ, किसी और मूड में लग रही है। आ, को दो वीक पहले तकरीबन मैंने ये बात कही थी कि यार आ, मेरा ख्याल है कि रमज़ान से पहले पहले कुछ जो है वो हमने अपना बंदोबस्त कर लेना चाहिए। तो बहरहाल असल में जो एक जो ट्रेडिंग करते वक्त जो एक ग्रीड होती है ना हमारे अंदर कि मार्केट थोड़ी सी पॉजिटिव होती है तो हम कहते हैं अच्छा यार ये शायद अब ऊपर जा रही है। इन मामलात को ना थोड़ा सा देखना पड़ेगा, थोड़ा सा खुले दिल के साथ जो है वो डिसीजंस करना पड़ेंगे। अगर खुले दिल के साथ डिसीजन करेंगे तो इंशाल्लाह उसमें रिकवरी के चांसेस जो है वो बहुत जल्दी निकल आते हैं। कि जो पोजीशंस हैं जो फंसी हैं उनमें से उनके बारे में डिसीजंस करना चाहिए और नई अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं उनको नज़र में रखना चाहिए। खैर ग्राफिकल व्यू का अगर हम जायज़ा लें, सॉरी ग्राफिकल व्यू से पहले जो है वो सर्किट ब्रेकर को देखते हैं। देखिए सर्किट ब्रेकर में अपर कैप तो फिलहाल कुछ नहीं है। लोअर कैप की बात करें तो तकरीबन बारह कंपनियां हैं, जबकि मेरा ख्याल है कि अभी तकरीबन जब ये मार्केट की ये कैलकुलेशन से पहले आ, मुझे मैंने जब देखा था तो शायद कोई इक्कीस कंपनियां जो थी वो लोअर कैप पे थी, जिसमें अभी फ़िलहाल तो हमें यहाँ पर Attock refinery, F N E L, Netsol, national refinery, Pakistan refinery नज़र आ रही हैं। लेकिन इसके साथ साथ मुझे आ, को तीन चार और कंपनियां जो थी वो नज़र आ रही थी, जिसमें वेव्स भी शामिल था और कुछ चार पांच और कंपनियां थी जो बड़े अच्छे लेवल के साथ, सॉरी बड़े अच्छे वॉल्यूम के साथ जो है वो लोअर कैप हुई थी।
ये अच्छा हुआ है। देखिए, आपको याद होगा कि पहले भी जब ये ऐसे मामलात चले थे, देखिए ये जो होता है ना रुक रुक के मार्केट का गिरना, ये बहुत ज़्यादा डेंजरस होता है। आज ये मार्केट में से निकले हैं पॉइंट्स ज़रा टका के लोअर लॉक लगे हैं, तो आई होप सो कि मार्केट एक बार फिर आपको मौका देगी कि आप मार्केट में से एग्जिट ले लें। उम्मीद है कि आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं जी। ग्राफिकल व्यू का देखें तो आज भी बिल्कुल सेम To सेम जो मुझे चीज़ नज़र आ रही है ना, वो बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे मैं कल का ग्राफिकल व्यू देख रहा हूँ। बिल्कुल उसी तरह से ही तकरीबन उतने परसेंट ही टेक्नोलॉजी, उतने परसेंट रिफाइनरी और माफ़ कीजिएगा, गर्मियों के मौसम में भाई यहाँ पर आज सुबह जो है वो स्नो फॉलिंग हुई है। अच्छा, तो कहने का मतलब यह है कि बहुत सारे स्क्रिप्ट्स जो हैं वो मुझे ऐसे ही लग रहे हैं ग्राफिकल व्यू के अंदर कि जैसे मैं कल का देख रहा हूँ। मार्केट में लोअर कैप जरूर लगे हैं, लेकिन जो परसेंटेज ऑफ द सेक्टर्स हैं वो तकरीबन सेम है। आ, अगर हम आगे जायजा लें आ, तो शायद हमें कुछ ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो समझ में आ सकती हैं कि क्या पोजीशन चल रही है। तो चलते हैं जी और समरी की तरफ थोड़ा सा जायजा लेने की कोशिश करते हैं। हम्म, अच्छा जी, यार ये मैंने थोड़ा सा ना आज इसका फॉन्ट बड़ा किया है क्योंकि कल दोस्त अब आप कह रहे थे जी कि वीडियो जो है वो ठीक नहीं आ रही। अच्छा जी, ऑटोमोबाइल असेंबलर की बात करें तो अलगाजी ट्रैक्टर साढ़े सात रुपये नीचे आ गया, मेरे पास है जी। आ, बाकी जो है वो किस बाकी भी हैं लेकिन ये भी है। आ, हम्म गंधारे शंधारे सारे लोअर लॉक पे चले गए हैं तकरीबन तकरीबन सत्रह सत्रह अठारह अठारह रुपये निकले हैं इसमें से। आ, यार देखें, अब हीनो पाक की बात, सॉरी होंडा एटलस कार्स की बात करें तो आज इसने 291 लगाया, ठीक है ना। तो मेरे पास तकरीब मेरे साथ जो लोग काम करते हैं उनको आज मैंने तकरीबन सुबह में ही ये मैसेज कर दिया था कि भाई नो मोर बाइंग। हालांकि जो दोस्त अहबाब मेरे साथ काम करते हैं, जब संडे वाले दिन हमने मीटिंग्स की तो उन मीटिंग्स में हमने कुछ बाइंग डिसाइड की थी, लेकिन आज सुबह जब मैंने मार्केट की पोजीशन देखी तो मुझे कुछ समझ नहीं आई और मैं थोड़ा सा आ, ये हुआ कि शायद मामलात कुछ ज़्यादा ही ख़राब हो सकते हैं, तो मैंने उनको टेक्स्ट कर दिया कि जी नो मोर न्यू बाइंग, यानी कि नई बाइंग जो है वो आज आ, हमने नहीं करनी और हमने नहीं की। हाँ, जब मार्केट क्लोज होने के करीब थी तो उस वक्त मुझे एक दो अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आई थी और वो फिर मैंने उनसे रिकमेंड की थी कि आप ये खरीद सकते हैं। होंडा एटलस ठीक है यार, इतनी गिरी हुई मार्केट में भी ये थोड़ा सा रिकवर किया है तो अच्छी बात है। आ, साजगार में से तकरीबन, अच्छा चलो ठीक हो गया, अच्छे निकल गए हैं पॉइंट्स। उसके बाद ऑटोमोबाइल पार्ट्स की बात करें, सारा ही नीचे। हम्म देखिए इस वक्त जो मार्केट की पोजीशन चल रही है, आ, चलें ये जब बात करते हैं ना उस पे कैंडल पे तो फिर इंशाल्लाह देखेंगे। केबल्स एंड इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक की बात करें, पहले में से पौने दो रुपये निकले हैं और वेव्स में से भी तकरीबन उतने ही पैसे निकले हैं। वेव्स तो मुझे खैर लोअर लॉक पे नजर आ रहा था। सीमेंट सेक्टर भी सारा ही नीचे है। यार देखिए अब यहाँ पर जो है ना वो कुछ चीजें जरा थोड़ी सी सोचने की जरूरत है, और वो सोचने की बात ये है कि देखिए आपके पास अब बहुत सारे ऐसे स्क्रिप्ट्स होंगे जो कि भाई ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट भी आपको लॉस शो कर रहे होंगे। अब देखना आपने ये होगा, देखिए एक बात तो आ, मैंने आज से तकरीबन कोई दो महीने पहले, महीना डेढ़ महीना पहले ही कही थी, जिस वक्त मार्केट बड़े टॉप पे थी और लोग जो थे 55 की बातें कर रहे थे, तो मैंने सर आपसे उस वक्त भी गुजारिश की थी कि सर जी 55 वाला कोई मुझे समझ नज़र नहीं आ रही इसमें से कि इकोनॉमी के हालात ही ऐसे नहीं हैं कि हम 55 की बातें करें, तो वो हमें गुमराह कुन बातें होती हैं। रियलिटी के ऊपर चलें और रियलिटी ये है कि इस वक्त मार्केट का मुंह नीचे है, ठीक है। अगर आपने कोई नई बाइंग करनी है तो उससे आप परहेज करें, और जो आपके पास इस वक्त स्क्रिप्ट मौजूद है उनमें से जहां पर आपको मौका मिलता है आप उसमें से एग्जिट कर लें। डेली ट्रेड करना कोई ज़रूरी नहीं होता, और ख़ास तौर पर ऐसे हालात के अंदर तो बिल्कुल नहीं। कमर्शियल बैंक्स सारे नीचे। अच्छा, सांबा सिर्फ बारह पैसे ऊपर गया, और सिल्क बैंक ने अच्छा आज जो है ना वो वॉल्यूम दिखाया है। देखें अब सिल्क बैंक जो है इसने वॉल्यूम दिखाया है। अब इसका ये कतन मतलब नहीं है कि कल जो है वो अब आप सिल्क बैंक खरीद लें, नहीं, you have to wait, इंतजार फरमाइए, थोड़ा इंतजार फरमाइए। इंजीनियरिंग सेक्टर में भी सब कुछ नीचे है। आ, आगा स्टील में से, आयशा में से एक रुपया निकल गया है। हम्म, अमरेली में से फोर्टी सेवन पैसे निकले हैं। ओके, फर्टिलाइजर सेक्टर में सिर्फ एंग्रो कॉरपोरेशन ऊपर, बाकी सब नीचे। हम्म, फूड का सारा का सारा सेक्टर डाउन। सर जी अपना अपना इंतजाम कर लें। हम्म, अच्छा आज इंश्योरेंस सेक्टर थोड़ा सा ऊपर है। देखिए इंश्योरेंस सेक्टर में वॉल्यूम भी तो देखिए ना, पाँच सौ, हजार, दस हजार, बारह हजार, ये कंसीडरेबल चीजें नहीं होती। आ, अब ये देखें, ये फर्स्ट नेशनल इक्विटी जो है इसको कल भी लोअर लॉक था और ये आज भी इसको लोअर लॉक लगा है, और कल देखेंगे कि इसका क्या बनता है। लीजिंग में वैसे काम नहीं करता। देखिए चंद दिन पहले मैंने एक बात कही थी कि आपके पास नंबर्स ऑफ शेयर्स जो है उनको कम करें। मैं अभी भी उस बात को रिपीट करूंगा कि आपके पास जो कैश है उसको संभालें, आगे आपके काम आएगा इंशाल्लाह। मुदारबा को देखें, सारे नीचे हैं यार। ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन भी सारा ही नीचे है। ऑयल एंड गैस मार्केटिंग को देखें तो भी हालात बहुत बुरे हैं। देखिए जब मार्केट इस तरह का बिहेव कर रही है तो देखिए मार्केट के अंदर जान उस वक्त पड़ती है जब इकोनॉमी के अंदर जान हो। इकोनॉमी के अंदर तो है कुछ नहीं, सिर्फ बातें करने से इकोनॉमियां मुल्क की नहीं चला करती, या facebook चलाने वाले जो हैं वो इकॉनमी नहीं चला सकते। तो इसलिए बराए मेहरबानी इनकी बातों पे ना आएँ और किसी वज़ीर मुशीर की, आप थोड़ा सा मैं सीधी बात करने लगा हूँ, किसी वज़ीर मुशीर की बात को उसकी फेस वैल्यू पे ना लें। ये कहते जो जो ये कहें उसके उलट होता है हमेशा। तो देखिए हमारे तो पैसे हैं सर, हम तो हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, दोस्ती नहीं है, कोई रिश्तेदारी नहीं है। फार्मास्यूटिकल में भी हालात बहुत ख़राब हैं। चलें कुछ थोड़ा सा पावर सेक्टर थोड़ा सा बचा है, उसने भी क्या बेचारे ने क्या बचना है, वो पहले ही बहुत नीचे आ गया था। आज तो ये जो, जो ठक ठक करके जो लोअर लॉक्स लगे हैं ना रिफाइनरीज के अंदर, आ, मेरा तो ख्याल था कि शायद बाइकों के अंदर भी लोअर लॉक लगेगा, लेकिन आज तो नहीं नहीं लगा, अब शायद कल लग जाए। अब देखिए पाकिस्तान रिफाइनरी भी लोअर लॉक पे थी, अभी भी शायद है, अटक रिफाइनरी भी और नेशनल रिफाइनरी भी। देखिए मैंने कल कल ही अभी आपसे ये गुजारिश की थी कि सर जी जो रिफाइनरीज का सेक्टर होता है ये आम लोगों के लिए नहीं होता। छोटे में चले ठीक है, फिर भी हमको थोड़ा रिस्क ले सकते हैं, बाइकों में ले लें, आ, पाकिस्तान रिफाइनरी में ले लें, लेकिन सर ये ऊपर जो चालीस चालीस रुपए गिरेंगे तो हमारा क्या बनेगा। यहाँ पर मैं आपसे गुजारिश ये करना चाहता हूँ कि आप सबसे पहले इस चीज़ का जायज़ा लीजिए कि आपके पास टोटल पोर्टफोलियो में शेयर्स कितने हैं, उसमें कितने कितना लॉस है, और उस लॉस के मुताबिक आप उसकी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट कीजिए और कुछ शेयर्स को इधर उधर कर लें।
आ, शुगर को छोड़ें जी, आगे चलते हैं। सिंथेटिक में ट्राई स्टार पॉलिएस्टर, इस, इसको भी मैंने देखा था कि शायद ये लोअर लॉक पे था, बाद में शायद निकला ये। आ, अभी भी अगर किसी ने रखा हुआ है तो फाइन। अब ये देखिए टेक्नोलॉजी सेक्टर जो है ये सारा का सारा धड़म हुआ हुआ है। और अगर आप ये देखें कि मार्केट जब ऊपर जा रही थी तो ये लीड कर रहा था, अब मार्केट नीचे जा रही है तब भी यही लीड कर रहा है, कोई और सेक्टर लीड नहीं कर रहा। अवेंसन को भी मैंने देखा था लोअर लॉक लगा हुआ। हम्म। अब देखें जो कोई इसके अंदर टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन के अंदर जो हमने को दो शेयर्स जो हैं या एक दो शेयर्स जो हमारी नज़र में हैं, देखिए मार्केट में से हज़ार पॉइंट निकले हैं सर, उन शेयर में से कोई ख़ास नहीं निकला। इसलिए जब मार्केट के हालात ऐसे हों तो अपने आप को कुछ ऐसे स्क्रिप्ट की तरफ लेकर जाना चाहिए जिनके सर अगर ऊपर जाने के चांसेस कम होते हैं तो नीचे जाने के चांसेस भी कम होते हैं। रिस्क से ज़रा थोड़ा सा परहेज करें। ये जो लोग अक्सर लोग कहते हैं जी कि वो जी रिस्क लेना चाहिए, सर जी आप ही लें, फिर हम लोग तो नहीं लेते। एसगार्ड नाइन के हवाले से अभी चंद दिन पहले ही मैंने अपने दोस्तों से कहा था कि सर जी इधर उधर हो जाएं, आ, बाकी वीडियो में शायद पता नहीं मैंने कहा था या नहीं। देखिए अब ये जो आ, मैं एक छोटी सी बात करना चाहता हूँ, ये देखिए यहाँ पर अगर हम एसगार्ड नाइन को थोड़ा सा देख लें तो फिर उसके बाद इंशाल्लाह जो है वो कैंडल को देखते हैं। यार ये देखिए ये आठ रुपए के से उठा हुआ शेयर है, ठीक है। और आपको याद होगा कि मैंने नहीं कभी ये डिस्कस किया, ना ही मैंने कभी इसको रिकमेंड किया। सर जी बात ये है कि आठ रुपए का शेयर उठता है और वो चालीस रुपए लगा देता है। यार कोई कुछ सेंस होती है ना। मसलन आप देखिए जो लोग काम करने वाले हैं, ये जरा थोड़ा सा जायजा लीजिएगा कि इसमें ऐसा कौन सा तेल निकल आया था कि अगर आप एक महीने का हाई देखें इसने तकरीबन थर्टी नाइन लगाया, ठीक है। साल का देखें, अब ये साल के हाई के ऊपर खड़ा है। अगर आप इसका पे आउट्स देखें तो इसने सर दो जनवरी 2020 के अंदर पिछले साल राइट इशू किए थे, ठीक है। उससे पहले 2009 के अंदर इसने कुछ दिया दिलाया था, यानी कि आज से तकरीबन इन्हें 10 साल तो इसने दिया दिलाया कुछ नहीं है। सर ऐसे शेयर्स के पीछे भागा ना करें, या अगर आपने कोई अपॉर्चुनिटी लेनी भी हो तो एक दो तीन रुपए की अपॉर्चुनिटी लें, देन उसको छोड़ दें, उसके साथ लटके ना रहें। हमेशा से अपने आप को टारगेट बेस बनाएं, ना उसको अपनी ट्रेड को लेंथ नथी करें टाइम के साथ, ना किसी और चीज के साथ। आगे चलते हैं। आ, हम्म, अच्छा यार, यहाँ पर एक बात मैंने मजीद कहना थी कि आठ और नौ तारीख को हो सकता है कि वीडियो अपलोड ना हो। ट्रांसपोर्ट सेक्टर सारा ही नीचे। आ, हमारे शेयर में से आज दो रुपये बहत्तर पैसे और निकल गए हैं, चलो कोई बात। अब देखें जब किसी शेयर में से इतना ऊपर नीचे हो जाए तो फिर उसमें थोड़ा परहेज करना चाहिए। ये शेयर्स ऐसे हैं कि चलो यार कुछ ना कुछ देते दिलाते तो है ना, कोई पांच रुपए का डिविडेंड मिलेगा, कुछ निकल निकल जाएंगे। आगे चलते हैं जी और देखते हैं कि क्या पोजीशन है कैंडल की। यार इसको थोड़ा छोटा ना कर लें जी। ओहो सारा कुछ ही बंद हो गया यार, एक मिनट सा। हम्म, आजकल ना कुछ वीडियो बनाने का ना मज़ा नहीं आ रहा, आ, कुछ थोड़े से मामलात इस तरह के चल रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि नेक्स्ट वीक से ये सिलसिला बिल्कुल नॉर्मलाइज हो जाएगा इंशाल्लाह। कुछ फिर थोड़ा सा चेंज करेंगे मामलात को। आ, हाँ ये था जी kse 100। अब ये देखिए कि ये जो कैंडल बनी है बहुत बड़ी कैंडल है और बड़े अच्छे मोमेंटम के साथ नीचे जा रही है। तो अब ये देखिए कि इससे पहले जो थी ये मार्केट बयालीस हजार आठ सौ से इसने रिवर्सल लिया था, लेकिन जिस तरह से मार्केट अब ये रिवर्स नीचे की तरफ कर रही है, मेरा नहीं ख्याल कि ये हालात यहाँ पर रुकेंगे। और अगर हालात जो हैं ये बयालीस हजार आठ सौ से रिवर्सल नहीं लेते तो फिर मुमकिना तौर पर मार्केट का जो अगला लेवल होगा उसकी जो कैलकुलेशन है वो सर फिर आप थर्टी नाइन थाउजेंड पे कर लीजिएगा, उससे पहले मुझे कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही। देखिए एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो होते हैं वो कैलकुलेटेड होते हैं, मैंने कल भी आपसे जिक्र किया था, आ, लेकिन मैं <clears throat> उनके ऊपर काम नहीं करता, मैं मैनुअल्स के ऊपर काम करता हूं। मेरे ये जितने भी सपोर्ट्स एंड रेजिस्टेंस हैं इनका कैलकुलेशंस, आ, जो कैलकुलेशंस होती हैं वाया सॉफ्टवेयर, उसके साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है, ये सारी मैनुअल्स हैं। अब मेरा ये यहाँ पर है कि सर आप जो है वक्ती तौर पर इधर उधर हो जाए और इधर उधर होकर कैश हाथ में कर लें और परहेज करें अगले एक पूरा वीक। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने ट्रेड करनी है। मार्केट को देखें कि मार्केट किधर को जाती है, देन उसके बाद कुछ डिसाइड कीजिएगा।
देखिए अगले आने वाले एक दो दिन के अंदर मार्केट आपको कोई थोड़ा सा रिवर्सल भी दिखा सकती है। आ, ऐसा नहीं हो सकता कि मार्केट बस नीचे ही जाए और वापसी ना करे, करेगी। लेकिन सर अब पता नहीं क्यों पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान के हालात, मार्केट की सूरत हाल, मार्केट में ड्राई होता हुआ वॉल्यूम और गिरता हुआ इंडेक्स 39,000। अल्लाह हाफिज़।